नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे रामधारी सिंह दिनकर की कविता आदमी। इस कविता के माध्यम से दिनकर जी ये बताना चाहते हैं कि किस प्रकार बदलते हुए समय के साथ साथ आदमी अपनी आदमियत या अपनी इंसानियत का जो भाव है वो खोता चला जा रहा है, यानी मानव में सभ्यता में परिवर्तन आ रहा है। उसी परिवर्तन को इस कविता के माध्यम से दिखाया है। तो आइए देखते हैं कविता। दिनकर जी कहते हैं, आदमी के बारे में मैं केवल यह चाहता हूँ कि उसके भीतर की चिंगारी अभंग रहे। दिनकर जी यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं, जब आप इसका प्रसंग लिखेंगे तो सबसे पहले आप ये बताएँगे कि अभिनव काव्य गरिमा में संकलित है ये पद और कौन सी कविता से लिया गया है, आदमी नामक कविता से लिया गया है। इसके रचयिता रामधारी सिंह दिनकर है। यहाँ पर कवि ये कहना चाहते हैं कि प्रत्येक अवस्था में अभंग, अभंग यानी जो भंग ना हो, जो समाप्त ना हो, जो टूटे नहीं, प्रत्येक अवस्था में आदमी के भीतर चिंगारी, चिंगारी से तात्पर्य यहाँ पर क्या है, आत्मसम्मान का जो भाव है वो निरंतर प्रज्वलित रहना चाहिए, जलना चाहिए। कि आदमी के बारे में दिनकर जी अपने विचार व्यक्त करते हुए कहते हैं कि मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ कि परिस्थितियाँ कैसी भी हों, उसके भीतर, किसके भीतर, आदमी के भीतर चिंगारी, किसकी, आत्मसम्मान की जो आग है, आत्मसम्मान की जो चिंगारी है वो अभंग रहे, टूटे नहीं, निरंतर जलती रहे, बुझे नहीं। अपनी आग को वह कभी बुझने नहीं दे और जो आपदाएँ पड़े वीरता के साथ सहे। और अपने भीतर जो आत्मसम्मान की चिंगारी है, आत्मसम्मान की जो आग है, वो कभी भी बुझने नहीं पाए, यानी वो कभी समाप्त ना हो, उसके मन में जो आत्मसम्मान है वो कभी ख़त्म ना हो, चाहे कैसी भी विपरीत परिस्थितियाँ हो। आपदाएँ यानी जो मुसीबतें हैं, कष्ट हैं या विपरीत परिस्थितियाँ हैं, वो उसके जीवन में विपरीत परिस्थितियों का उसे सामना करना पड़े तब भी वो उनका वीरता के साथ सामना करे, ना कि अपने आत्मसम्मान का त्याग करके। यानी जैसी भी मुश्किलें हैं, साहसपूर्ण उसका सामना मानव को करना चाहिए, आदमी को करना चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम मुख्य बात की ओर ध्यान दें, विशेष की ओर ध्यान दें, तो कवि मानव को आत्मसम्मान की भावना के साथ जीने की शिक्षा यहाँ देना चाहते हैं, सलाह यहाँ देना चाहते हैं कि कैसी भी मुसीबतें जीवन में क्यों ना हो, प्रत्येक मानव को अपनी आत्मसम्मान को बचाते हुए अपने व्यक्तित्व की रक्षा करनी चाहिए। सरल और सहज भाषा का प्रयोग है, बोधगम्य भाषा है। इसके साथ साथ अगर गुण की यहाँ पर बात करें तो ओज गुण है, ये आप ध्यान में रखेंगे कि कौन सा गुण है, ओज गुण है। और छंद में कहीं भी तुक नहीं है, तो इस तरह अतुकांत छंद है, अतुकांत छंद का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। ये आप छोटी-छोटी बातें ध्यान में रख सकते हैं।
दिनकर जी कहते हैं, चिंगारी चमकती रहे सदा उज्जवल होकर, आदमी बचाए उसे सर्वस्व खोकर। कि जो आत्मसम्मान का भाव है, आत्मसम्मान की जो चिंगारी हृदय के भीतर जल रही है या साहस रूपी चिंगारी जो मन में जल रही है, वो हमेशा चमकती रहे, वो हमेशा प्रज्वलित रहे, यानी मानव का अस्तित्व हमेशा बना रहे और कैसा हमेशा उज्जवल होकर, कि वो चिंगारी उज्जवल होकर चमके, दमके और मानवता को प्रकाशित करे। आदमी बचाए, आदमी किसको बचाए? उस चिंगारी को, उस आत्मसम्मान के भाव को, उस साहस के भाव को बचाए, अपना सर्वस्व खोकर, सब कुछ त्याग करके भी उसे अपने विचार जो हैं, जो आदमियत का, इंसानियत का जो भाव है, उसे बचा लेना चाहिए। लेकिन हाय, लेकिन कवि यहाँ पर दुख व्यक्त करते हुए कहते हैं कि सभ्यता ने तृष्णा की अति से, सभ्यता ने तृष्णा यानी इच्छाओं की, जो इच्छाएँ हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इस आग को कुचल डाला है। और इस सभ्यता जो, देखिए सभ्यता यहाँ पर भारतीय संस्कृति की बात नहीं कर रहे, आधुनिक सभ्यता की बात कर रहे हैं, क्योंकि वर्तमान समय में जो हम अपनी पारंपरिक प्राचीन सभ्यता है उसका त्याग करके आधुनिक सभ्यता की ओर आकर्षित हो रहे हैं। हमारी इच्छाएँ हमें आधुनिकता की ओर लेकर जा रही है। जिस इसी आधुनिकता ने, इन्हीं इच्छाओं ने इस आग को कुचल डाला है। किस आग को? जो हमारे मन में साहस की आग थी, जो हमारे मन में इंसानियत की आग थी, उसको समाप्त कर डाला है, दीपक की लो को तोड़ दिया है। और जो हमारे भीतर दीपक, यहाँ क्या है? साहस का दीपक, साहस, हिम्मत या इंसानियत का जो दीपक है, उसकी लो को तोड़ दिया है, यानी उसको समाप्त कर दिया है। किसने बुझा दिया है? आधुनिक सभ्यता ने। आधुनिक सभ्यता, आधुनिक जो विचार है, क्योंकि आधुनिकता के कारण मानव संवेदनहीन हो गया है, संवेदना का उसमें नाश हो गया है या संवेदना समाप्त हो रही है। इसीलिए यहाँ पर कवि ये बताना चाहते हैं कि जो मानव के भीतर साहस का दीपक जल रहा था वो भी अब समाप्त हो रहा है। तो भाव यहाँ पर यही है कि आधुनिक सभ्यता के विकास के कारण न तो मानव अब आगे बढ़ पा रहा है, परिश्रम कर पा रहा है, और ना ही उसमें किसी साहस की भावना का विकास हो रहा है। आधुनिकता जो है ये दुष्परिणाम इसके हमारे सामने आ रहे हैं, और वो किसके रूप में आ रहे हैं? मानव की प्राचीन सभ्यता के प्रति जो मोह थी, जो हमारी परंपराओं के प्रति जो अब अनदेखापन आ गया है, जो उनको त्यागने की होड़ चल पड़ी है, उसी को यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है इस कविता के माध्यम से।
आदमी के भीतर अब आग कहाँ जलती है? यहाँ पर कवि प्रश्न करते हैं कि आदमी के भीतर आग नहीं जलती, किसकी आग नहीं जलती? जो साहस है, जो प्रेम का भाव है, इंसानियत का भाव है, वो आग अब समाप्त हो गई है। सभ्यता ने उसे, कौन सी सभ्यता ने? आधुनिक सभ्यता ने उसे मिट्टी का जीवित पुतला बनाकर छोड़ दिया है। और आधुनिक सभ्यता, जो वर्तमान सभ्यता हमें अपनी ओर खींच रही है, उसने क्या कर दिया है? मानव को जीवित पुतला बना दिया है। और किसका? मिट्टी का, कि मिट्टी का पुतला है, संवेदनहीन। मिट्टी के पुतले में संवेदना नहीं होती, उसमें भाव नहीं होते। वही विचार यहाँ पर बताना चाहते हैं कि अब मानव भाव रहित, संवेदना रहित हो गया है और वो केवल एक जीवित पुतला बनकर रह गया है, क्योंकि चिंगारी जब बुझ जाती है, शैतान का काम बन जाती है। क्योंकि चिंगारी, चिंगारी किसकी चिंगारी यहाँ पर? साहस की चिंगारी जब बुझ जाती है तो शैतान का काम बन जाती है। यानी इंसानियत जब ख़त्म हो जाती है तो शैतान या हैवानियत जाग उठती है। आदमी तब रुपयों का दास, मजदूरी का गुलाम बन जाता है। और इसके कारण क्या होता है कि मानव रुपयों का दास यानी धन दौलत के पीछे स्वार्थी भाव से भागने लगता है, उसमें स्वार्थ का भाव आ, आ जाता है। वो अपने आर्थिक सुख और भौतिक संसाधनों की प्राप्ति में ही लगा रहता है। मजदूरी का गुलाम, मजदूरी का गुलाम यानी अपने भौतिक सुख सुविधाओं के लिए वो मजदूरी करने लगता है या गुलामी करने लगता है। किसकी गुलामी? धन की गुलामी। और यही जीवन की सच्चाई है कि अपनी आर्थिक परिस्थितियों को अच्छा बनाने के लिए इंसान अपनी इंसानियत को भूल जाता है। वो भौतिक साधनों के पीछे दौड़ने लगता है क्योंकि उसके मन में सभ्यता की चिंगारी बुझ गई है, वो अपनी इंसानियत को भूल चुका है। अब केवल उसे एक ही चीज़ दिखाई देती है, वो है धन दौलत। वो धन दौलत का गुलाम बन जाता है और उसे पाने के लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार रहता है। इससे मानव की ईमानदारी, उसकी सच्चाई या उसकी जो सात्विक वृत्तियाँ हैं वो समाप्त हो जाती है। तो यहाँ पर कहने का भाव यही है कि जो भौतिकवादी सभ्यता है उससे मानव का जीवन गंभीरता की ओर आगे बढ़ रहा है। उसके कारण मानव को अनेक दुष्परिणामों का सामना अपने जीवन में करना पड़ता है। इस कविता के माध्यम से कवि ये बताना चाहते हैं कि मानव को अपने भीतर जो इंसानियत का भाव है या मानवीयता का जो भाव है वो उसकी चिंगारी हमेशा जला कर रखनी चाहिए। यानी उन विचारों का हमें कभी भी त्याग नहीं करना चाहिए, चाहे हम कितनी भी आधुनिक विचारों की भागदौड़ में निकल जाएं, लेकिन हमारी जो सभ्यता और संस्कृति और जो परंपराएं हमें प्राचीन काल से मिली हैं वो हमेशा हमें सहज कर रखनी चाहिए, संजो कर रखनी चाहिए। भौतिकवादी सुख लंबे समय तक नहीं रहते, जबकि इंसानियत का भाव ही समाज की नींव है, समाज का आधार है। तो उम्मीद करती हूँ कि प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ये जो हमने व्याख्या की है, इस व्याख्या को आप अपने जब करेंगे तो सबसे पहले इसका आप प्रसंग लिखेंगे, उसके बाद इसकी व्याख्या और उसके बाद इसका विशेष ज़रूर लिखेंगे। विशेष में आप ध्यान दें, दो बातें बतानी होती है। पहला यहाँ पर भाव पक्ष बताना है आपको और दूसरा बताना है कला पक्ष। तो जो भाव पक्ष है उसमें आप मुख्य बात बताएँगे कि कविता का मुख्य भाव क्या है, और जो कला पक्ष है उसमें आप बताएँगे कि भाषा, कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है, कौन से शब्दों का प्रयोग किया गया है, कौन से अलंकारों का प्रयोग किया गया है, इसमें शैली कौन सी है और इसके साथ साथ छंद कौन सा है। तो यहाँ पर देखें गुण कौन सा है, ये भी आप यहाँ पर ज़रूर बताएँगे। दिनकर जी की ये कविता ओज गुण से युक्त है। छंद की अगर बात करें तो अतुकांत छंद है, प्रतीकात्मक शब्दावली का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। भाषा सहज सरल हिंदी भाषा का प्रयोग इस कविता में हुआ है। तो इस तरह से आप एक अच्छी व्याख्या तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप बहुत अच्छे से करेंगे। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।